गुड मॉर्निंग सभी दर्शकों को, क्या हाल है आप सबका? उम्मीद करता हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। ICC ने हाल ही में अनाउंसमेंट करी है कि जो ICC T twenty world cup 2024, जिसकी डिफेंडिंग चैंपियंस है इंग्लैंड, और ये world cup T twenty format में खेला जाएगा, जिसकी होस्ट होगी वेस्ट इंडीज और USA. तो सात देश जो कि Caribbean Islands में इसको होस्ट करेंगे, यानी वेस्ट इंडीज़ जो कि एक देश नहीं है, वो अलग-अलग देशों को मिला के एक Caribbean Islands के रूप में कहलाया जाता है। तो USA के अंदर तीन और वेस्ट इंडीज़ यानी Caribbean के अंदर सात वेन्यूज इसको होस्ट करेंगे। तो आइए नज़र डालते हैं कि कौन से कौन से ऐसे देश हैं जिनको होस्टिंग राइट्स मिले हैं ICC की तरफ से इस बारी। तो जैसे कि हमने आपको बताया था कि USA में Dallas, Florida और New York को राइट्स मिले हैं। वहीं अब बात करें तो किन वेन्यूज़ को सिलेक्ट किया गया है वेस्ट इंडीज़ यानी Caribbean Islands में। तो सबसे पहले आपको बताते चले कि ये ICC men's T twenty world cup 2024 4 June 2024 से लेके 30 जून 2024 तक खेला जाएगा। इसके वेन्यूज़ होंगे Antigua, Barbados, Dominica, Guyana, Saint Lucia, Saint Vincent और Trinidad and Tobago. ये सात कुल आपके वेन्यूज़ होंगे जहाँ पे Caribbean Islands में इस वर्ल्ड कप को होस्ट किया जाएगा, यानी कुल मिला के सात Caribbean से और तीन आपके USA से, कुल मिला के आपके ये दस वेन्यूज़ होंगे जहाँ पे खेला जाएगा ICC T twenty world cup men's 2024। और क्या कहना है ICC chief executive Geoff Allardice का, आइए उस पर भी नजर डालते हैं। We are delighted to announce the seven Caribbean venues that will host the biggest ICC Men's T20 World Cup ever staged, with 20 teams competing for the trophy, and they are all popular venues with players and fans alike that will provide a wonderful backdrop to the event. Cricket West Indies के जो सीईओ हैं जॉनी ग्रेफ, उन्होंने भी क्या कहा है, आइए उस पर भी नजर डालते हैं। So this is an exciting moment as we announce the venues approved to host the largest ICC Men's T20 World Cup in the history, with 20 teams playing in the 55 matches in June next year. यानी कि देखिए दोस्तों, 20 टीम्स आपस में इसमें भिड़ेंगी और 55 दिन तक ये जो है 55 मैचेस तक ये कारवां चलेगा। और साथ ही साथ अगर हम देखें तो 10 वेन्यूज पे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आज तक हमने नहीं देखा था कि 10 वेन्यूज इकट्ठे जो है होस्ट करें 26 दिनों में, तो ये बहुत बड़ा इवेंट रहने वाला है। और इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ द कैरेबियंस जो है वो भी बहुत प्रसन्न है, क्योंकि देखिए वेस्ट इंडीज़ की क्रिकेट के अंदर जो भी पॉलिटिक्स रही है पिछले कुछ दिनों में, 2016 का T20 World Cup जीता था ज़रूर वेस्ट इंडीज़ ने, लेकिन उसके बाद बहुत से ऊपर नीचे चीज़ें हुई हैं। मेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप की अगर हम बात करें तो ओडीआई वर्ल्ड कप 2007 का होस्ट किया था वेस्ट इंडीज़ ने, उसके बाद T20 World Cup 2010 का होस्ट किया था और अब एक बार फिर T20 World Cup को होस्ट करने जा रही है वेस्ट इंडीज़। पहली ऐसी जो है ये टीम बनेगी या कहीं ऐसा वेन्यू बनेगा वेस्ट इंडीज़ का जहाँ पे लगातार दूसरी बार, लगातार ना कहें तो दूसरी बार कोई देश होस्ट करने वाला है T20 World Cup को। आपको पता हो तो 2007 का T20 World Cup South Africa ने होस्ट किया था, उसके बाद 2009 का इंग्लैंड ने, 2010 का वेस्ट इंडीज़ ने, 2012 का श्रीलंका, 2014 का अगर हम T20 World Cup बात करें तो बांग्लादेश, 2016 भारत, 2021 यूएई और फिर 2022 ऑस्ट्रेलिया। और अब फाइनली हमको देखने को मिलेगा कि वेस्ट इंडीज़ दूसरी बार इस वर्ल्ड कप को होस्ट करने जाएगा। और कई सोर्सेज से तो ये भी पता लगा है कि भारत बनाम पाकिस्तान का जो मैच है वो खेला जाएगा USA के अंदर। इसका जैसे ही फुल वेन्यू आएगा हम आपको फिर से बताएंगे अपने चैनल DSK Cricket Channel तक। तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे चैनल पे, सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए वीडियो को। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे वीडियो देखने के लिए। Thank you and take care.